जय हिंद दोस्तों, मैं Nidhi Ben Chauhan. आज हम करेंगे क्लास नाइन का 12.2 का क्वेश्चन नंबर फाइव। इसमें हमें एक समबाजू चतुष्कोण आकार का खेत दिया गया है और पूछा गया है कि गाय के चरने के लिए हमें कितनी खेत की आवश्यकता होगी। तो चलिए शुरू करते हैं। क्योंकि ये एक समबाजू चतुष्कोण है इसलिए इसकी सभी बाजुएं होंगी बराबर और इसका विकर्ण दिया गया है 48। तो चलिए इसका क्षेत्रफल हम पहले निकाल लेते हैं। देखिए त्रिभुज, ये देखिए ए बी बराबर बी सी बराबर सी डी बराबर ए डी तीस, क्योंकि समबाजू चतुष्कोण है तो इसकी सभी बाजुएं बराबर है। तो त्रिभुज ए बी सी में, त्रिभुज ए बी सी में क्या है, ए बराबर है तीस, बी बराबर है तीस और सी बराबर है फोर्टी एट, यानी कि जो विकर्ण है वो है फोर्टी एट। तो अब हम निकाल लेंगे एस। एस निकालने के लिए A plus B plus C बटे दो, ओके। तो ए तीस, बी तीस और सी फोर्टी एट बटे दो, सबको जोड़ने पर हमें मिलेगा एक सौ आठ बटे दो। अब दो से एक सौ आठ को करेंगे भाग तो हमें मिलेगा फिफ्टी फोर, ओके। अब हम निकालेंगे S minus A, S minus B और एस माइनस सी। तो एस है हमारा फिफ्टी फोर, ए तीस, बी तीस और सी फोर्टी एट, ठीक है। फिफ्टी फोर माइनस तीस twenty four, fifty four minus तीस twenty four, fifty four minus forty eight is equal to six. अब त्रिभुज A B A B C का क्षेत्रफल, तो ये S minus A, S minus B, S minus C, okay. तो एस है fifty four, S minus A twenty four, S minus B twenty four, S minus C हो गया सिक्स, ओके। तो अब इसे हम गुणनखंड बना लेंगे। नौ छिक चौवन, चौबीस का चौबीस, चौबीस का चौबीस और छः। तो देखिए यहाँ जोड़े बन गए हैं, छः का जोड़ा बन गया है और छः चौबीस का भी पेयर बन गया है। तो उसमें से जोड़े में से एक निकाल लेंगे बाहर और इसके जोड़े में से एक। अब नौ क्योंकि तीन का वर्ग है तो इसलिए हम तीन को बाहर निकाल सकते हैं। इन तीनों को किया गुणा। अब त्रिभुज ए डी सी का क्षेत्रफल और ए बी सी का क्षेत्रफल बराबर है, इसलिए हम दोनों को जोड़ देंगे। ये ए डी सी का क्षेत्रफल है और ये ए बी सी का, क्योंकि ये समबाजू चतुष्कोण है। देखिए समबाजू चतुष्कोण यानी कि ये हिस्सा आधा आधा हो गया, तो जितने का ये निकलेगा यानी कि ए बी सी, उतने का ही होगा ए डी सी। तो ए बी सी आया है हमारा चार सौ बत्तीस, तो ए डी सी भी चार सौ बत्तीस हो जाएगा, इसलिए हम दोनों को जोड़ देंगे। चार सौ बत्तीस प्लस चार सौ बत्तीस हो जाएगा आठ सौ चौंसठ, ठीक है। अब इन्होंने कहा है कि अट्ठारह गायों के चरने के लिए हमारे पास है आठ सौ चौंसठ, ठीक है। तो एक गाय के चरने के लिए, एक गाय के चरने के लिए हो जाएगा और आठ सौ चौंसठ बटे अट्ठारह। तो अट्ठारह से यदि हम आठ सौ चौंसठ को करेंगे भाग तो हमें मिलेगा फोर्टी एट, यानी कि एक गाय के चरने के लिए हमें चाहिए जो एरिया वो है forty eight. Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।